इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप दोस्तों Oneplus Nord C E three Lite five G के मोबाइल फ़ोन में दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड आप कैसे सेट कर सकते हैं। मतलब कि दोस्तों जब आप किसी ऐप को दोस्तों लॉक जब आप करें तो फिर दोस्तों कौन सा पासवर्ड डालकर आप दोस्तों लॉक किए हुए ऐप के अंदर जा सके, या अगर आप अपना कोई फ़ोटो वीडियो दोस्तों प्राइवेट करें, या दोस्तों अगर आपने दोस्तों किसी ऐप को दोस्तों हाइड कर दिया है तो दोस्तों आप जो है कौन सा पासवर्ड डालकर आप अपने हाइड किया हुआ ऐप को दोस्तों देख सकते हैं। तो दोस्तों आप जो है अपने OnePlus Nord C E three Lite five G के मोबाइल फ़ोन में प्राइवेसी पासवर्ड आप दोस्तों कैसे सेट कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले चैनल पे नए हैं चैनल सब्सक्राइब करिएगा, पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको जाना है OnePlus Nord C E three Lite five G mobile phone की सेटिंग में। सेटिंग में आकर यहाँ पर दोस्तों आपको आना होगा लगातार नीचे। नीचे आने पर आपको यहाँ पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको करना है क्लिक। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दोस्तों ऑप्शन आपको मिल जाएगा प्राइवेसी पासवर्ड का, तो दोस्तों इस पर आपको करना है क्लिक। और उसके बाद दोस्तों अगर आप दोस्तों देखिए चार अंकों का प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना चाहते हैं या फिर छह अंकों का, या फिर दोस्तों चार से सोलह अंकों का, तब आपको यहाँ दोस्तों न्यूमेरिक पर देना है क्लिक कर। आ, लेकिन दोस्तों अगर आपको जो है दोस्तों पासवर्ड टाइप का प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना है, मतलब कि दोस्तों अंक और अक्षर को मिलाकर दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना है, तब तब आपको दोस्तों यहाँ जो है अल्फा न्यूमेरिक पर देना है क्लिक कर। और दोस्तों अगर आपको जो है दोस्तों पैटर्न को अगर आपको प्राइवेसी पासवर्ड में सेट करना है तब आपको यहाँ दोस्तों पैटर्न पर देना है दोस्तों क्लिक कर। लेकिन दोस्तों अगर आपको दोस्तों अंक में अगर आपको सेट करना है तब दोस्तों आपको जो है यहाँ दोस्तों न्यूमेरिक पर देना है क्लिक कर। अब देखिए जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर दोस्तों छह अंकों का प्राइवेसी पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। और दोस्तों जब आप यहाँ use a different password type पर क्लिक करेंगे तो आप दोस्तों फोर डिजिट को सिलेक्ट करके फोर डिजिट का भी सेट कर सकते हैं। और आप यहाँ फोर टू सिक्सटीन को सिलेक्ट करके सिलेक्ट करके चार से सोलह अंकों का भी सेट कर सकते हैं। और दोस्तों आप जो है दोस्तों पैटर्न पर क्लिक करके पैटर्न को भी प्राइवेसी पासवर्ड में सेट कर सकते हैं। और दोस्तों आप जो है यहाँ दोस्तों अल्फा न्यूमेरिक पर क्लिक करके पासवर्ड टाइप का मतलब कि दोस्तों आप जो है दोस्तों अंक और अक्षर मिलाकर भी दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड सेट दोस्तों कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मुझे जो है छह अंकों का प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना है, तो चलिए हम जो है यहाँ से सिक्स डिजिट को लेंगे सेलेक्ट कर। तो, तो दोस्तों चलिए हम जो है यहाँ पर छह अंकों का एक दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड देते हैं डाल। और दोस्तों एक बार डालने के बाद आपको दोस्तों यहाँ यूज पर देना है क्लिक कर, और कंफर्म करने के लिए फिर से आपको वही प्राइवेसी पासवर्ड देना है डाल। तो जब जब आप दोस्तों डाल देंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर दोस्तों सेट करने के लिए दोस्तों कहा जाएगा। और दोस्तों आप जो है यहाँ पर क्लिक करके आप चाहे तो दोस्तों किसी क्वेश्चन को सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ फादर नेम, और यहाँ दोस्तों फादर नेम में जो फादर नेम में हम जो है अपने फादर का देंगे दोस्तों नाम डाल। और दोस्तों आप चाहें तो यहाँ सेट रिकवरी ईमेल पर क्लिक करके आप अपना कोई दोस्तों जीमेल आईडी भी यहाँ पर ऐड दोस्तों कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जीमेल आईडी या फिर दोस्तों सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर इसलिए दोस्तों यहाँ पर सेट दोस्तों करना होता है ताकि अगर आप दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड अगर आप दोस्तों कभी भूल जाएं तो आप जो है इस सिक्योरिटी क्वेश्चन की आंसर की मदद से या फिर दोस्तों जीमेल आईडी की मदद से आप अपना भूला हुआ प्राइवेसी पासवर्ड रिकवर दोस्तों कर सकें। तो दोस्तों या तो आपको यहाँ पर एक दोस्तों सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर दोस्तों देना है डाल, या फिर दोस्तों जीमेल आईडी को दोस्तों यहाँ पर देना है ऐड कर। ऐड कर देने के बाद ऊपर आपको यहाँ दोस्तों डन पर देना है क्लिक कर। अब दोस्तों आपके फोन में दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड हो जाएगा सेट। और दोस्तों प्राइवेसी पासवर्ड दोस्तों इसलिए सेट दोस्तों किया जाता है ताकि दोस्तों आप जो है अपने फोन में किसी भी ऐप को दोस्तों लॉक आप दोस्तों कर सकें, या दोस्तों या दोस्तों किसी भी फोटो वीडियो को दोस्तों प्राइवेट कर सकें। या।